hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ एक ऐसे मोस्ट कॉमन टॉपिक के बारे में जो कि बहुत सारे लोगों को शायद पता होगा लेकिन बहुत सारे लोग नज़रअंदाज करते हैं। वो बात यह है कि भाई आप लोग जो खाना खा रहे हैं वो आपकी बॉडी में लग रहा है कि वो आपकी बॉडी में सड़ रहा है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग खाना खाते हैं, कहते हैं रिजल्ट नहीं आ रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, अगड़म तगड़म। तो इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आपकी बॉडी आपको इंडिकेट कर रही है कि आपकी बॉडी में खाना लग नहीं रहा, आपकी बॉडी में खाना सड़ रहा है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अभी मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, यदि मैं इस टॉपिक के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करूँ तो देखिए दोस्तों, ये बहुत ही छोटी सी गलती है लेकिन आगे जाकर के ये गलती बहुत बड़ी हो जाती है। होता क्या है, देखिए शुरुआत ऐसी होती है कि पहले आप खाना पीना नहीं खाते या खाना पीना खाते हो लगता नहीं है, लेकिन आप उसको नजरअंदाज करते हैं, कहते चलो हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ये होगा होगा। लेकिन आपको पता है इस चीज़ का आपको बहुत भारी पैमाना चुकाना पड़ सकता है। वो कैसे, मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए बहुत सारे लोग कहते क्या है कि भाई मुझे ना वेट गेन करना है, ये करना है, वो करना है। तो भैया जब तक आपके शरीर में खाया पिया लगेगा नहीं तो आपका वेट गेन कैसे होगा। कोई कहता है भैया मेरे को फैट लॉस करना है, तो भैया इसमें भी सेम यही कंडीशन है। जब तक आपकी बॉडी में खाया पिया लगेगा नहीं तो आपकी बॉडी अंदर से डिटॉक्स कैसे होगी, या जब तक आपके शरीर में पुराना मल बैठा रहेगा तो आपके शरीर साफ कैसे होगा, जो आप खाएंगे पिएंगे लगेगा कैसे। तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान में रख के चलना होगा। अब यहाँ पे आपकी शरीर कैसे संकेत करती है कि आपके शरीर में खाना लग नहीं रहा, सड़ रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपकी बॉडी सबसे पहला संकेत ये देती है कि भैया आपको खाने के साथ ही ब्लोटिंग हो जाती है, मतलब खाने के साथ आपका पेट हमेशा आपको फूला फूला लगता है। तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी आपको सिग्नल दे रही है कि भाई आपका जो वेट है या आपकी बॉडी में जो खाना है वो पड़ा हुआ है, वो लग नहीं रहा है और वो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी में पड़े पड़े सड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं उससे आपका ये ताल्लुक जुड़ा हुआ है। आपकी बॉडी जैसे ब्लोटिंग करती है खाने के साथ, वो कहीं ना कहीं आपके बॉडी में जो खाना है वो आपका सड़ रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे दूसरी चीज़ आती है जो कि आपकी बॉडी आपको इंडिकेट करी है बहुत अच्छे तरीके से, जो कि बहुत सारे लोग नज़रअंदाज करते हैं। वो चीज़ ये है कि भाई लोग एक्सेप्ट नहीं करते कि भैया वो पानी कम पीते हैं। लोग कहते हैं भैया मैं 1 लीटर पानी पीता हूँ, 2 लीटर पानी पीता हूँ, लेकिन साथ में वो लोग वर्कआउट करके पसीना भी तो बहुत ज़्यादा बहाते हैं। तो भैया ये एक बहुत बड़ा कारण है कि भैया आप लोग पानी कम मात्रा में पीते हैं, जिस वजह से आपका जो खाना है वो आगे नहीं बढ़ पाता और इंटेस्टाइन में से आपकी जो गंदगी वो बाहर नहीं निकल पाती, इसके वजह से वो खाना आपका पड़े पड़े सड़ता रहता है। तो कृपया करके अपनी डाइट में पानी की मात्रा बढ़ाएँ। अब तीसरी गलती दोस्तों यहाँ पर ये आती है, वो ये आती है कि भाई बहुत सारे लोग अपनी डाइट में फाइबर ऐड नहीं करते, पर्याप्त मात्रा में उनकी डाइट में फाइबर नहीं होता। ज़्यादा फाइबर ना होने की वजह से उनका पेट हमेशा ख़राब रहता है, उनका जो मल है वो 3-3 4-4 दिन तक शरीर में पड़ा रहता है और सड़ता रहता है, और जो वो एक्स्ट्रा नया खाना खाते हैं वो भी उनके शरीर में पड़े पड़े सड़ता रहता है। तो कृपया करके ऐसी गलती ना करें। ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जानलेवा हो सकती हैं और कह सकते हैं आपके शरीर के बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकती है। सोचिए आज का जो मल आपका निकलना है, मतलब जो आपने आज खाया उसका मल कल निकलना है आपका, वो मल निकल रहा है 2-3 दिन बाद जा करके, तो भैया कैसे होगा। और मल इतना ख़राब होता है, ख़राब कंडीशन में होता है, जिस वजह से आपका जो मान के चलिए जो आप नया खाना खाते हैं वो भी पड़े पड़े शरीर में सड़ता रहता है, वो शरीर में जो खाया पिया आपके लगने ही नहीं देता। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी दिक्कत है, इसको भी आप ना करें।
अब चौथा संकेत आपकी शरीर जो आपको देती है वो ये देती है कि भैया आपकी शरीर आपको बताती है कि भैया जब आपको हेडेक होता है या आपको खाना देख करके आपका जी नहीं करता खाने का, यहाँ पे आपकी शरीर ये भी इंडिकेट करती है कि भाई आपके जो बॉडी है वो अलाउ ही नहीं करती कि आप ज़्यादा खाना खाएं। क्यों? क्योंकि भैया ऑलरेडी आपकी इंटेस्टाइन में गंदगी भरी पड़ी है, मल भरा पड़ा है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी अलाउ नहीं कर रही है और खाना खाने को। तो ये कुछ ऐसे कॉमन संकेत आपकी बॉडी देती है आपको कि यदि आप लोगों को जैसे ये कंडीशन हो रखी है कि भाई आपके शरीर में मल इकट्ठा हो रखा है, खाना पड़े पड़े सड़ रहा है, तो ये कुछ बेसिक इंडिकेशन आपकी बॉडी देती है, बस इसको आपको पहचानने की देरी है। लगातार ब्लोटिंग होती है तो ये भी बहुत बड़ा कारण है, जैसे मैंने आपको सबसे पहला बताया। अब इसका समाधान क्या है, समाधान हम क्या कर सकते हैं? देखिए दोस्तों, समाधान करने का तरीका बहुत सिंपल है, बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा, बिना एक भी फालतू रुपए खर्च करे, बस आपका थोड़ा सा समय जाया होगा। यहाँ पे आपको करना क्या होगा, आपको करना ये होगा कि भैया आपको उठने के साथ सुबह गर्म पानी पीना होगा। गर्म पानी पीने के साथ आपको कोशिश करना होगा आधे घंटा आपको टहलना होगा। तो भैया उससे क्या होगा, आपका जितना भी आंतों में जमा हुआ जो मल है वो बहुत आसानी से बाहर निकल जाएगा। जब वो बाहर निकल जाएगा तो बेझिझक होकर के आपके शरीर की गंदगी बाहर हो जाएगी और आप जो भी खाएंगे पियेंगे वो लगने लगेगा। और दूसरी गलती लोग ये करते हैं कि भैया अपनी डाइट में फाइबर की मात्रा नहीं बढ़ाते। फाइबर की मात्रा ना बढ़ाने की वजह से उनका जो खाया पिया है वो पचता नहीं है। खासकर इनसॉल्यूबल फाइबर लोग नहीं ऐड करते, यानी रेशेदार फाइबर जैसे अंकुरित चना हो गया या आपका चुकंदर हो गया, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हो गई जिसको लोग ऐड नहीं करते। आप चलिए छोड़िए, इसबगोल पी लिया करिए सुबह उठ करके खाली पेट, वो बहुत ही बढ़िया तरीका है आपके जो आंत है उसको साफ रखने के लिए। मतलब जितनी भी समस्या होती है आपकी आंत से ही होती है, क्योंकि आंत 30 फीट लंबी है, छोटी आंत होती है वो आपकी 30 फीट लंबी होती है। अगर वो 30 फीट लंबी आंत अगर वो साफ नहीं रहेगी तो वहाँ पर ही आपका सारा का सारा जो खाया पिया है वो वहीं से सोखा जाता है। वो अगर साफ नहीं होगा तो कहीं ना कहीं आपका खाया पिया नहीं रहेगा शरीर में। और जो लोग कहते हैं कि भैया जो मेरे को 8-10 किलो 15 किलो वजन बढ़ाना है, उनको भी भैया यही सेम स्टेप फॉलो करना होगा। ये जब तक आप स्टेप फॉलो नहीं करेंगे तब तक आपकी बॉडी में चेंज नहीं आएगा। इसका एक समाधान और आता है जिसको आप लोग अगर अप्लाई करेंगे तो बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। आप फिजिकल वर्कआउट करना शुरू करिए, मतलब फिजिकल ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा हैवी, जैसे कहते हैं gym में ट्रेनिंग करना शुरू करिए, उससे आपकी भूख बढ़ेगी, एपेटाइट बढ़ेगी और आपकी पूरी का पूरी बॉडी का जो फंक्शन है वो एकदम नॉर्मल हो जाएगा। क्योंकि बॉडी एकदम लूज पड़ी है, आप लोग खाए रहते हैं, पड़े रहते हैं, कुछ करते नहीं है। मेंटल वर्क है, मेंटल स्ट्रेस है, मानता हूँ, लेकिन फिजिकल स्ट्रेस भी देना उतना ही जरूरी है जितना मेंटल स्ट्रेस देना जरूरी है। तो इस बात का ध्यान रखें, इन सारी चीज़ों को अपना करके देखें, आपकी बॉडी में बहुत तेज़ी से रिजल्ट आने लगेगा। और आपको ये ध्यान रखना है, ये जो आपकी बॉडी इंडिकेट आपको कर रही है कि भैया आपकी बॉडी में जो खाना वो पड़ा हुआ मतलब लग रहा है कि सड़ रहा है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये एक बहुत ही सिंपल सी लाइन है लेकिन बहुत ही आप लोगों के काम आने वाले है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। लोग कहते हैं भाई मांस के अंदर खा रहा हूँ, पेट खराब हो रहा है, फुंसियाँ पड़ रही है, दाने पड़ रहे हैं, तो भैया ये सब चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड ही हैं, इन चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। जो भी मैंने आपको जानकारी दी वजन बढ़ाने से लेकर के या खाना खराब होने से लेकर के या अपनी भूख कैसे बढ़ाएं या आंत साफ करने को लेकर के, जो भी चीज़ें मैंने आपको बताया आपको पसंद आई होगी वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में, इस चीज़ को आप अप्लाई करके देखें, आपकी सारी चीज़ें जो है ये काम की हैं, आपके जरूर काम आएगी, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.